So hi guys I hope all of you are doing absolutely great उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो आप लोग के पास अभी दो JEE Main का अटेम्प्ट बचे हुए। पहला है आपका JEE Main April में, दूसरा आपका JEE Main May में। लेकिन आज हम बात करने वाले JEE Main May के बारे में कि क्या वो आपके लिए बिल्कुल भी फ्रूटफुल होने वाला है। देख लो, हर साल 2019 और 2020 जब से आपका JEE Main multiple shift multiple times होना चालू हो गया, तब से एक दिक्कत आई है कि जो आपका लास्ट अटेम्प्ट रहता है, ठीक है, जैसे 2019 में देखोगे जो आपका अप्रैल अटेम्प्ट था, 2020 में आपका सितंबर अटेम्प्ट, तो वैसे ही 2021 का जो आपका मई अटेम्प्ट रहने वाला है वो 95% लोगों के लिए आपका एकदम बेनिफिशियल नहीं रहने वाला है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे अगर आप अपने पिछले अटेम्प्ट यानी कि अगर अप्रैल या फिर अपने मार्च अटेम्प्ट से भी 30-40 नंबर बढ़ाओगे तो आप लोग ऑब्वियसली एक्सपेक्ट करते हो कि आपकी परसेंटेज भी सुधरे, लेकिन नहीं। यहाँ पे क्या होता है कि ऑब्वियसली जो बल्क ऑफ the crowd है, 70% ऑफ the crowd जो रहने वाला है, जो जेई देता है, वो ऑब्वियसली इस बार बोर्ड्स भी देने वाला है। तो मई तक उम्मीद करता हूं उन सबके बोर्ड्स भी हो जाएंगे। अगर आप ढंग से केमिस्ट्री के एनसीईआरटी भी करके आते हो एज कंपेयर टू अगर आप लोग पहले नहीं किए थे, आपके कुछ नहीं तो 32 से लेकर 40 नंबर आराम से बढ़ने के चांसेस रहते हैं। तो ऑन एन एवरेज एक बंदा उतना बढ़ा ही लेता है। तो अगर आपको अपनी परसेंटाइल थोड़ी सी बढ़ानी है, आपको 10-12 नंबर से बात नहीं चलेगी, आपको बढ़ाना पड़ेगा अपने मई के अटेम्प्ट में as compare to April, March और even February a minimum of 60 to 70 marks, so that आपकी कम से कम 0.5 या फिर 1 परसेंटाइल भी बढ़े। इसलिए मैं बता दे रहा हूं, ये जो आपका अप्रैल अटेम्प्ट है इसको डू और डाई सेशन मान लो। बाद में आपको बहुत दिक्कत हो सकती है अगर आप मई से एकदम दिल लगा के बैठो कि यार मई में फोड़ने वाले हैं, क्योंकि मई में परसेंटाइल लोगों की नहीं बढ़ते उतनी जितना वो मार्क्स बढ़ा लेते हैं। ऐसा भी हो सकता है शायद आपके 30-40 नंबर बढ़ जाए, परसेंटाइल शायद एकदम ना बढ़े और क्या पता घट भी जाए। ठीक है, तो उस चीज से बचो और अप्रैल का अटेम्प्ट को अपना टारगेट बना लो। क्रैश कोर्स हमारा चल रहा है एकदम धुआंधार, 10 एपिसोड निकल चुके हैं। मंडे से वापस रेज्यूम करने वाले हैं मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट, और उसके बाद अपन कूद जाएंगे सीधा सीधा कोऑर्डिनेट में। ठीक है, so this it from my side. समय आ गया आप सबसे लेने का। अलविदा।